नमस्कार दोस्तों मैं आपको पलास के पीले फूलों से सोना बनाने का प्राचीन प्रियोग बताने जा रहा हूँ जिसके द्वारा आप लोग प्राचीन काल की सोना बनाने की विद्या को जान सकते हैं अगर दोस्तों आप चाहते हैं कि मैं आपको सोना बनाने की प्राचीन बिधी बताऊं तो इस बीडियो को पूरा और आखरी तक देखिएगा तभी आपके समझ में आएगा दोस्तों अगर इस बिद्या को कोई सिख जाता है तो दोस्तों यकीन मानिये कि वो बंदा सोना बनाना अराम से और बड़े ही सहूलियत के साथ सिख जाता है और जितना चाहे उतना सोना बना सकता है लेकिन दोस्तों सोना बनाना इतना असान नहीं है इसके उपर बहुत ही दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको अपने चैनल के माध्यम से इसी तरह की रहस्यमई जानकारी सोना बनाने के प्राचिन प्रियोग लाता रहूं तो दोस्तों सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को सही प्रकार से दबा लीजिए और दोस्तों हम से जुड़े रहने के लिए वीडियो भी लाइक कर लीजिए तो दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूं सोना बनाने का प्राचिन प्रियोग दोस्तों सबसे पहले आपको पलास का पीला फूल चाहिए जिहां दोस्तों आपको यह खास करके पलास का जो पे तो दोस्तों आपको पलास का पीला फूल खोजना है ठीक है और इसका रस निकाल के रख लेना है कितना और सकता नुसार जितना सोना बनाना है ठीक है उधरन के लिए आपको जो है उसका कम से कम 200 गराम रस निकालना है पलास के पीले फूल का 200 गराम रस निकालना है और आपको क्या चाहिए दोस्तों सुद्ध पारा धातु चाहिए जी हाँ सुद्ध पारा धातु चाहिए आपको सुद्ध पारा धातु लेकर की आना है और दोस्तों अगर आपको सुद्ध पारा धातु मिल जाता है तो अच्छी बात है अन्था दोस्तों आप इस प्रियोग को ना करे क्योंकि दोस्तों जो पारा धातु होता है वो बहुत ही जहरीला होता है तो दोस्तों इसलिए इसका प्रियोग बिल्कुल भी बिना किसी बिसेशग के ना करें ठीक है तो दोस्तों इसके लिए सुध पारा चाहिए और सुध पारा धातु को पिगला करके जिहां दोस्तों पि करके अच्छे से गोटाई करनी है जिहां दोस्तों अच्छे से गोटाई करनी है गोटाई करने के बाद दोस्तों इसको मित्रों अराम के साथ जिहां दोस्तों अराम से इसको पकाना है जिहां अराम से पकाना है और दोस्तों आप देखेंगे कि इससे दोस्तों एक विशेश पलास तथा सुध पारधातू को मिला करके जो भसम बनाई यागनी में जला करके तो दोस्तों इस भसम की एक चुटकी या रही एक रत्ती आपको पिघलते हुए सुध रांगा में मिला करके इसको पिघलाना है मात्र लगतार आपको चार घंटा तो दोस्तों और इसको मिला दातू और पलास के पीले फूलों से तो दोस्तों इसको भी एक रत्ती के मातरा में डाल दीजिए और अच्छे से मिला लीजिए आप देखेंगे कि जो तामा धातू है वो सोने में परिवर्तित हो जाएगा मित्रों जितना आपको सुनने में असान लग रहा है इतना असान न पड़ता है और इसमें ये देखना पड़ता है कि जो तापमान है बराबर होना चाहिए जितना तापमान चाहिए उतना ही तापमान हमें देना पड़ेगा खास करके हमें कंडे का प्रियोग करना चाहिए जो गाय के गोबर के कंडे होते हैं जो भैस की गोबर के कंडे होते तो दोस्तों मिद करता हूँ आपको जानकारी पसंदा ही होगी मित्रों हमारा मक्सद है आपको प्राचिन काल की जानकारी दें दोस्तों ये बात सत्य है कि पलास के फूलों से सोना बनता है ये बात सत्य है और दोस्तों कोई माने या ना माने क्योंकि दोस्तों इसके जानकार नहीं है तो दोस्तों इसका प्रियोग अगर कोई भी व्यक्ति करता है और यदि इसको लाब नहीं मिल पाता है तो दोस्तों हमारी जिम्मेदारी नहीं होगी हमारे चैनल की ठीके दोस्तों मैंने आपको जानकारी की उद्देश से बताया है अगर कोई तुरुटी हो गई हो मित्रों तो छमा चाहता हूं धन्वाद